आज देश का युवा आत्म विश्वात से भरा हुआ है आशावान है सामर्थवान है कर्तुत्वान है और मुझे मेरे देश के युवाओं पर नाज है मैं दुनिया में जाता हूँ ना तो मैं मुझे लोग पूते हैं बोदी जी इतने बड़े बड़े काम इतने बड़े बड़े सपने मैंने काए सपनों की ताकत मुझे मेरे देश के नवजवानों से मिलती है उनके सामर्थ से मिलती है आज देश में नए नए अवसर बन रहे हैं नए नए सेक्टर फुल रहे हैं युवाओं की हर आकांच्छा का ध्यान हमारी सरकार रख रही हैं युवाओं की सहायता का लिए मुद्रा लोन है, स्कील इंडिया मिशन है, स्टेंड़ इंडिया मिशन है, हमारी नोकरियों में गेर जरूरी इंटर्यू खत्म कर दिये हमने स्थानिय भासाओं में परिक्षाओं का प्रावधान किया, हमने सरकारी व्यवत्ताओं को फेसलेस बना दिया, साथियों दूसरी तरफ कॉंग्रेस है, जिसने आजादी के बाद से ही भाई बती जावात को बढ़ाया, युवाओं की छमता को बरबाद किया, अभी इसका ताजा प्रमान मिला है, आप जड़ा सुनिये और लोगों को बताइए, साथ आज आपने अख़बारों में भी पढ़ाओगा, ताजा प्रमान मिला है, हमारे पडोस में, राजस्थान में, वहाँ कॉंग्रेस की सरकार थी, कॉंग्रेस के अपने लोगों ने, कॉंग्रेस के मुख्यमंत्री के करीबी ने, कल एक बड़ा चौकाने वाला खुलासा किया है, और सार्वजनी ग्रूप से किया है, और अभी तक कॉंग्रेस के मुँपर ताले लगे हुए हैं, वो कह रहे हैं, कि पेपर लिख, याने नव जवानों के भविश्य के साथ इतना बड़ा खिलवार, वो कहते हैं, कि राजस्तान में जो पेपर लिख हुआ, वो पेपर लिख में, गहलोत सरकार कॉंग्रेस के, गहलोत की सरकार, खूद शामिल थी, और कोई और नहीं कह रहा है, जो कॉंग्रेस के मुख मंत्री के कार्यले में काम करने वाले सज्जनते, वो खेह रहे हैं, आप बताइए मेरे नव जवानों, इससे बड़ा पाप, इससे बड़ा धोखा, मेरे देश के युवाओं के साथ नहीं हो सकता है, यानि राजस्तान में आप कॉंग्रेस का ही पेपर लीग हो गया है, यही कॉंग्रेस की सक्चाई है, इसलिए देश के युवाओं को, हमारे फर्स टाइम बॉटर्स को कॉंग्रेस से बहुत सतर्क रहना है,